कहते हैं कि जिंदगी में शादी करने का बहुत महत्व होता है, क्योंकि शादी के बाद हर दो जिंदगी तीसरे इंसान में बदल जाती है। शादी के बाद हर रिश्ते की एक खास अहमियत होती है, लेकिन माँ और बच्चे का रिश्ता ऐसा होता है जो सबसे अनमोल होता है। एक कहावत है कि भगवान हर जगह नहीं पहुंचते, इसलिए उन्होंने माँ को अपने रूप में भेजा है। Bollywood में ऐसी कई एक्ट्रेसेस हैं जो सिंगल मदर हैं। किसी का शादी के बाद तलाक हो गया तो किसी ने कभी शादी ही नहीं की। आपको बताते हैं Bollywood की उन माओं के बारे में जो अपने बच्चों की परवरिश सिंगल मदर के रूप में अकेले ही कर रही हैं। मलाइका ने साल उन्नीस सौ सत्तानवे में बॉलीवुड एक्टर अरबाज खान से शादी की थी। फिलहाल दोनों अब अलग हो चुके हैं। दोनों का एक बेटा है जिसकी परवरिश malaika arora अकेले ही कर रही हैं। वैसे इन दिनों मलाइका एक्टर अर्जुन कपूर के साथ रिलेशन में हैं। एक्ट्रेस कोंकणा सेन ने एक्टर रणवीर शौरी से शादी की थी। शादी के कुछ ही दिनों बाद उन्होंने अपनी प्रेगनेंसी की जानकारी शेयर की थी, लेकिन सच यही था कि कोंकणा सात फेरे लेने से पहले ही प्रेग्नेंट हो चुकी थी। रणवीर और कोंकणा का तलाक हो गया है और कोंकणा अपने बेटे की अच्छे से परवरिश कर रही हैं। Bollywood एक्ट्रेस karisma kapoor ने बिजनेसमैन संजय कपूर से शादी की थी, लेकिन आपसी लड़ाई के चलते ये रिश्ता चल नहीं पाया। अलग होने के बाद करिश्मा अपने दोनों बच्चों की अकेले ही परवरिश कर रही हैं। amrita singh ने सैफ अली खान से शादी की थी, लेकिन इनका रिश्ता ज्यादा सालों तक चल नहीं पाया। सैफ अली खान से तलाक लेने के बाद amrita singh ने अपने दोनों बच्चों की अकेले ही परवरिश की है। महिमा चौधरी Bollywood की उन एक्ट्रेसेस में से एक हैं जिन्होंने Bollywood में धमाकेदार आगाज किया था। महिमा ने दो हज़ार छह में बॉबी मुखर्जी से शादी रचाई थी, लेकिन उनकी शादी ज्यादा दिनों तक टिक नहीं पाई। साल दो हज़ार तेरह में दोनों अलग हो गए थे, जिसके बाद से महिमा मुंबई में ही अपनी बेटी आर्याना के साथ रहती हैं, अकेले ही बेटी की परवरिश करती हैं। Bureau report, E twenty four.